जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम B A 3rd semester में लगे ध्रुवस्वामिनी एकांकी का सारांश अच्छे से समझेंगे। प्रथम अंक का सारांश हमने पहले समझ चुका है, अब हम द्वितीय अंक का सारांश समझेंगे। जिसने भी प्रथम अंक की वीडियो न देखी हो वह चैनल पर विजिट करें और वीडियो प्राप्त हो जाएगी। और जो भी चैनल पर नए आए हों चैनल सब्सक्राइब कर लें, जिससे उन्हें आने वाली वीडियोस प्राप्त होती रहें। अब हम शुरुआत करते हैं कि द्वितीय अंक हमारा कहाँ से शुरू होता है। द्वितीय अंक शुरू होता है, कोमा का आगमन होता है धीरे धीरे, और वह सोचती है कि पौधों को देखती हुई प्रवेश करके वह सोचती है कि इन्हें सींचना पड़ता है, नहीं तो इनकी रुखाई और मलिनता सौंदर्य पर आवरण डाल देती है। आज तो इनके पत्ते धुले भी हुए भी नहीं हैं, इनमें फूल जैसे मुकुलित होकर ही रह गए हैं, खिलखिलाकर हंसने का मानो इनमें बल नहीं। सोचकर ठीक इधर कई दिनों से महाराज अपने युद्ध विग्रह में लगे हुए हैं और मैं भी यहाँ नहीं आई, तो फिर उनकी चिंता कौन करता। उस दिन मैंने यहाँ दो मंच और भी रख देने के लिए कह दिया था, पर मेरी सुनता कौन है। सब रक्त के प्यासे हैं, प्राण लेने और देने में पागल। बसंत का उदास और अलस पवन आता है और चला जाता है, कोई उस स्पर्श से परिचित नहीं। ऐसा तो वास्तविक जीवन नहीं है। सीढ़ी पर बैठकर सोचने लगती हैं। प्रणय प्रेम जब सामने से आते हुए तीव्र आलोक की तरह आंखों में पुंज उड़ेल देता है, तब सामने की सब वस्तुएं और भी अस्पष्ट हो जाती हैं। अपनी ओर से कोई भी प्रकाश की किरण नहीं। तब वही केवल वही हो पागलपन, भूल हो, दुख मिले, प्रेम करने की एक ऋतु होती है। उसमें चूकना, उसमें सोच समझ कर चलना दोनों बराबर है। सुना है दोनों ही संसार के चतुरों की दृष्टि में मूर्ख बनते हैं। तब कोमा तू किसे अच्छा समझती है? यह अपने मन में प्रश्न सोचते सोचते वह एक गीत गाती है कि यौवन तेजी चंचल छाया, इसमें बैठ घूंट भर पी लूं, जो रस तू है लाया, मेरे प्याले में मद बनकर कब तू छली समाया, जीवन वंशी के छिद्रों में स्वर बनकर लहराया, पल भर रुकने वाले कह तू पथिक कहाँ से आया। ऐसा वह सोच सोच कर मुस्कुराती रहती है और चुप होकर आंखें बंद किए तन्मय होकर बैठी रह जाती है। शकराज का प्रवेश होता है। हाथ में एक लंबी तलवार लिए हुए चिंतित भाव से आकर इस तरह खड़ा होता है कि जिससे कोमा को नहीं दिखता। शकराज, खिंगल अभी नहीं आया? क्या वह बंदी तो नहीं कर लिया गया? नहीं, यदि वे अंध नहीं हैं तो उन्हें अपने सिर पर खड़ी विपत्ति दिखाई देनी चाहिए। यह सोचकर विपत्ति केवल उन्हीं पर तो नहीं है, हम लोगों को भी रक्त का नदी बहानी पड़ेगी। चित्त बड़ा चंचल हो रहा है, तो बैठ जाऊं, इस एकांत में अपने बिखरे हुए मन को संभाल लूं। इधर उधर देखता है और कोमा आहट पाकर उठ खड़ी होती है।
उसे देखकर, अरे कोमा कोमा कोमा, हाँ महाराज, क्या आज्ञा है? सकराज उसे स्निग्ध भाव से देखकर, आज्ञा नहीं कोमा, तुम्हें आज्ञा न दूंगा। तुम रूठी हुई सी क्यों बोल रही हो? कोमा, रूठने का सौभाग्य मुझे मिला कब? सकराज, आजकल मैं जैसी भीषण परिस्थिति में हूँ उनमें अनमनस्क होना स्वाभाविक है, तुम्हें यह न भूल जाना चाहिए। कोमा, तो क्या आपकी दुश्चिंताओं में मेरा भाग नहीं? मुझे उससे अलग रखने से क्या वह परिस्थिति कुछ सरल हो रही है? सकराज, तुम्हारी हृदय को उन दुर्भावनाओं में डालकर व्यथित नहीं करना चाहता। मेरे सामने जीवन मरण का प्रश्न है। कोमा, प्रश्न स्वयं किसी के सामने नहीं आते, मैं तो समझती हूँ। मनुष्य उन्हें जीवन के लिए उपयोगी समझता है, मकड़ी की तरह लटकने के लिए अपने आप ही जाला बुनता है। जीवन का प्राथमिक प्रसन्न उल्लास मनुष्य के भविष्य में मंगल और सौभाग्य को आमंत्रित करता है, उससे उदासीन न होना चाहिए महाराज। सकराज, सौभाग्य और दुर्भाग्य मनुष्य की दुर्बलता के नाम हैं। मैं तो पुरुषार्थ को ही सबका नियामक समझता हूँ। पुरुषार्थ और सौभाग्य को खींच लाता है, पुरुषार्थ ही सौभाग्य को खींच लाता है। हाँ, मैं इस युद्ध के लिए उत्सुक नहीं था कोमा, मैं ही दिग्विजय के लिए नहीं निकला था। कोमा, संसार के नियम के अनुसार आप अपने से महान के सम्मुख थोड़ा सा विनीत बनकर उस उपद्रव से अलग कर सकते थे। सकराज, यही तो मुझसे नहीं हो सकता। कोमा, अभावमयी लघुता में मनुष्य अपने को महत्वपूर्ण दिखाने का अभिनय न करे तो क्या अच्छा नहीं है। सकराज चिढ़ कर बोलता है, यह शिक्षा अभी रहने दो कोमा, किसी से बड़ा नहीं हूँ तो छोटा भी नहीं बनना चाहता। तुम अभी तक पाषाणी प्रतिमा की तरह वहीं खड़ी हो, मेरे पास आओ। कोमा, पाषाणी? हाँ राजा, पाषाणी के भीतर भी कितने मधुर स्रोत बहते रहते हैं, उनमें मदिरा नहीं, शीतल जल की धारा बहती है, प्यासों को तृप्ति। यही सुनकर सकराज बोलता है, किंतु मुझे तो इस समय स्फूर्ति के लिए एक प्याला मदिरा ही चाहिए। कोमा एक छोटा सा मंच रख देती है और चली जाती है। सकराज मंच पर बैठ जाता है और खिंगल का प्रवेश होता है। कोमा स्थिर दृष्टि से देखती हुई, मैं ले आती हूँ, आप बैठिए। मतलब वह मदिरा लाने चली जाती है। सकराज, कहो जी क्या समाचार है? खिंगल, महाराज मैंने उन्हें अब अच्छी तरह समझा दिया कि हम लोगों का अवरोध दृढ़ है, उन्हें दो में से एक करना ही होगा, या तो अपने प्राण दें, अन्यथा मेरी संधि के लिए नियमों को स्वीकार करें। सकराज उत्सुकता से, तो वे समझ गए। खिंगल, दूसरा उपाय ही क्या था? यह छोकरा रामगुप्त समुद्रगुप्त की तरह दिग्विजय करने निकला था, इसे इन बीहड़ पहाड़ी घाटियों का परिचय नहीं मिला था, किंतु सब बातों को समझकर वह आपके नियमों को मानने के लिए बाध्य हुआ। सकराज प्रसन्नता से उठकर उसके दोनों हाथ पकड़ लेता है, ए तू सच कहता है?
मुझे आशा नहीं थी। क्या मेरा दूसरा प्रस्ताव भी रामगुप्त ने मान लिया? स्वर्ण के कलश में मदिरा लेकर कोमा चुपके से आकर पीछे खड़ी हो जाती है। खिंगल, हाँ महाराज, उसने मांगे हुए सब उपहारों को देना स्वीकार किया और ध्रुव स्वामिनी भी आपकी सेवा में शीघ्र ही उपस्थित होती है। कोमा चौंक उठती है और सकराज प्रसन्नता से खिंगल के हाथों को झकझोरने लगता है। सकराज, खिंगल, तुमने कितना सुंदर समाचार सुनाया। आज देवपुत्रों की स्वर्गीय आत्माएं प्रसन्न होंगी। उनकी पराजयों का यह प्रतिशोध है। हम लोग गुप्तों की दृष्टि में जंगली, बर्बर और असभ्य हैं, तो फिर मेरी प्रतिहिंसा में भी बर्बरता के अनुकूल ही होगी। हाँ, मैंने अपने सूर सामंतों के लिए स्त्रियां भी मांगी थीं। खिंगल, वे भी साथ आएंगी। सकराज, तो फिर सोने की झांझ वाले नाच का प्रबंध करो। इस विजय का उत्सव मनाया जाए और मेरे सामंतों को भी शीघ्र बुला लाओ। खिंगल का प्रस्थान। सकराज अपनी प्रसन्नता से उद्विग्न इधर उधर टहलने लगता है और कोमा का कलश लिए हुए धीरे धीरे सिंहासन के पास आकर खड़ी हो जाती है। चार सामंतों का प्रवेश होता है। दूसरी ओर से नर्तिकाएं का दल आता है और सकराज उनकी ओर देखता हुआ सिंहासन पर बैठ जाता है। सामंत लोग उसके पैर के नीचे सीढ़ियों पर बैठते हैं। नर्तकियां नाचती हुई गाती हैं। अस्ताचल पर युवती संध्या की खुली अलख घुंघराली है, लो मानिक मदिरा की धारा अब बहने लगी निराली है। भर ली पहाड़ियों ने अपनी झीलों की रत्नमयी प्याली, झुक चली चूमने वल्लरियों से लिपटी तरु की डाली है। यह लगा पिघलने मानिनियों का हृदय मृदु प्रणय रोष भरा, वे हंसती हुई दुलार भरी मधुलहर उठाने वाली हैं। भरने निकले हैं प्यार भरे कुंजों की झुरमुट से, इस मधुर अंधेरे में अब तक क्या इनकी प्याली खाली है। भर उठी प्यालियां सुमनों ने सौरभ मकरंद मिलाया है, कामनियों ने अनुराग भरे अधरों से उन्हें लगा ली है। वसुधा मदमाती हुई उधर आकाश लगा देखो झुकने, सब झूम रहे अपने सुख में तूने क्यों बाधा डाली है। नर्तकियां नाचती हैं यह गीत सुनकर और जाने लगती हैं। एक सामंत, श्रीमान, इतनी बड़ी विजय के अवसर पर इस मुंह सूखे उत्सव से संतोष नहीं होता, जबकि कलश सामने भरा हुआ रखा है। सकराज, ठीक है, इन लोगों को केवल कह कर ही नहीं, प्यालियां भर कर भी देनी चाहिए। सब पीते हैं और नर्तकियां एक एक को सानुरोध पान कराती हैं। दूसरा सामंत, श्रीमान की आज्ञा मानने के अतिरिक्त दूसरी गति नहीं। उन्होंने समझ में काम लिया, नहीं तो हम लोगों को इस रात की कालिमा में रक्त की लाली मिलानी पड़ती। तीसरा सामंत, क्यों बकबक करते हो, चुपचाप इस बिना परिश्रम की विजय का आनंद लो। लड़ना पड़ता तो सारी हेकड़ी भूल जाती। दूसरा सामंत क्रोध से लड़खड़ाता हुआ उठता है, हमसे? तीसरा सामंत, हाँ जी तुमसे। सकराज, तो फिर आओ।
तुम्ही से निपट लें। सब परस्पर लड़ने की चेष्टा करने लगते हैं। सकराज खिंगल को संकेत करता है कि वह उन लोगों को बाहर लिवा जाता है और सकराज रात्र के आगमन की सूचना हो गई है। दुर्ग का द्वार अब शीघ्र ही बंद होगा। अब तो हृदय अधीर हो रहा खिंगल। खिंगल का पुनः प्रवेश होता है। खिंगल, दुर्ग तोरण में शिविकाएं आ गई हैं। सकराज गर्व से, तब विलंब क्यों, उन्हें भी ले आओ। खिंगल सविनय, किंतु रानी की एक प्रार्थना है। सकराज, क्या? खिंगल, वह पहले केवल श्रीमान से ही भेंट करना चाहती हैं, उनकी मर्यादा। सकराज ठठाकर हंसता हुआ कहता है, क्या कहा, मर्यादा? भाग्य ने झुकने के लिए जिन्हें परावश कर दिया है उन लोगों के मन में मर्यादा का ध्यान और अधिक रहता है। यह इतना दयनीय दशा है। खिंगल, वह श्रीमान की रानी होने के लिए आ रही हैं। सकराज हंसकर, अच्छा तुम मध्यस्थ हो ना, तुम्हारी बात का मानकर मैं उससे एकांत में ही भेंट करूंगा, जाओ। खिंगल का प्रस्थान। कोमा, महाराज मुझे क्या आज्ञा है? सकराज चौंक कर, अरे तुम अभी यहीं खड़ी हो, मैं तो जैसे भूल ही गया था, हृदय चंचल हो रहा है, मेरे समीप आओ। कोमा। कोमा नई रानी के आगमन की प्रसन्नता से। सकराज संभल कर, नई रानी का आना क्या तुम्हें अच्छा नहीं लगा कोमा? कोमा निर्विकार भाव से, संसार में बहुत सी बातें बिना अच्छी हुए भी अच्छी लगती हैं और बहुत सी अच्छी बातें खराब मालूम पड़ती हैं। सकराज झुंझला कर, तुम तो आश्चर्य मिहिर देव की तरह दार्शनिकों की सी बातें कर रही हो। कोमा, मेरे पिता तुल्य उन्हीं की शिक्षा में मैं पली हुई हूँ। हाँ ठीक है, जो बातें राजा को अच्छी लगे वे मुझे भी रुचनी ही चाहिए। सकराज कहता है अव्यवस्थित होकर, अच्छा तुम इतनी अनुभूतिमयी हो, यह मैं आज जान सका। कोमा, राजा तुम्हारी स्नेह सूचिकाओं और सूचनाओं की सहज प्रसन्नता और मधुर आलापों ने जिस दिन मन के नीरस और नीरव शून्य में संगीत की, बसंत की और मकरंद की सृष्टि की थी, उसी दिन मैं अनुभूतिमयी बन गई थी। क्या वह मेरा भ्रम था? कह दो, कह दो कि वह तेरी भूल थी। उत्तेजित कोमा सिर उठाकर राजा से आंख मिलाती है। सकराज संकोच से, नहीं कोमा, वह भ्रम नहीं था, मैं सचमुच तुम्हें प्यार करता हूँ। कोमा उसी तरह, तब भी यह बात? सकराज, कौन सी बात? कोमा, वही जो होने जा रही है। मेरे राजा, आज तुम एक स्त्री को अपने पति से विच्छिन्न कराकर अपने गर्व की तृप्ति के लिए कैसा अनर्थ कर रहे हो। सकराज हंसकर बात उड़ाते हुए, पगली कोमा, यह मेरी राजनीति का प्रतिशोध है। कोमा दृढ़ता से, किंतु राजनीति का प्रतिशोध क्या एक नारी को कुचलने बिना नहीं हो सकता? सकराज, जो विषय समझ में न आवे उस पर विवाद न करो।
कोमा खिन्न होकर, मैं क्यों न करूं? ठहर कर, किंतु नहीं, मुझे विवाद करने का अधिकार नहीं, यह मैं समझ गई हूँ। वह दुखी होकर जाना चाहती है कि दूसरी ओर से मिहिरदेव का प्रवेश, हाथ में लंबा त्रिशूल, घुटने तक परिच्छद और छाती तक सफेद दाढ़ी। सकराज समग्र से खड़ा होकर, धर्म पूज्य मैं वंदना करता हूँ। मिहिरदेव कल्याण हो। कोमा के सिर पर हाथ रखकर, बेटी मैं तो तुझको ही देखने चला आया, तू उदास क्यों है? सकराज की ओर गूढ़ दृष्टि से देखने लगता है। सकराज, आचार्य रामगुप्त का दर्प दलन करने में के लिए मैंने ध्रुव स्वामिनी को उपहार में भेजने की आज्ञा दी थी। आज रामगुप्त की रानी मेरे दुर्ग में आई है, कोमा को इसमें आपत्ति है। मिहिरदेव गंभीरता से, ऐसे काम में तो आपत्ति होनी ही चाहिए राजा। स्त्री का सम्मान नष्ट करके तुम तो भयानक अपराध करोगे, उसका फल क्या अच्छा होगा? और भी यह अपनी भावी पत्नी के प्रति तुम्हारा अत्याचार है। सकराज क्षोभ से, भावी पत्नी? मिहिरदेव, अरे क्या तुम इस क्षणिक सफलता से प्रमत्त हो जाओगे? क्या तुमने अपने आचार की प्रतिपालता कुमारी के साथ स्नेह का संबंध नहीं स्थापित किया है? क्या इसमें भी संदेह है राजा? स्त्रियों का स्नेह विश्वास भंग कर देना कोमल तंत्र को तोड़ने से भी सहज है, परंतु सावधान होकर उसके परिणाम को भी सोच लो। सकराज, मैं समझता हूँ कि आप मेरे राजनीतिक कामों में हस्तक्षेप न करें तो अच्छा हो। मिहिरदेव, राजनीति राजनीति ही मनुष्यों के लिए सब कुछ नहीं है। राजनीति के पीछे नीति से भी हाथ धो बैठो, जिसका विश्व मानव के साथ व्यापक संबंध है। राजनीति की साधारण छलनाओं से सफलता प्राप्त करके क्षण भर के लिए तुम अपने को चतुर समझ लेने की भूल कर सकते हो, परंतु इस भीषण संसार में एक प्रेम करने वाले हृदय को धोखा देना सबसे बड़ी हानि है। सकराज, दो प्यार करने वालों के हृदय के बीच स्वर्णिम ज्योति का निवास है। सकराज, बस तुम बहुत हो चुका, आपके महत्व की भी एक सीमा होगी। अब आप यहाँ से नहीं जाते तो मैं ही चला जाता हूँ। और सकराज वहाँ से चला जाता है। मिहिरदेव, चल कोमा, हम लोग की लताओं, वृक्षों और चट्टानों से छाया और सहानुभूति मिलेगी, इस दुर्ग से बाहर चल। कोमा गदगद कंठ से पिताजी खड़ी रहती हैं। मिहिरदेव, बेटी हृदय को संभाल, कष्ट सहन करने के लिए प्रस्तुत हो जा। प्रताड़ना से बड़ा मोह होता है, उसे छोड़ने को मन नहीं करता। कोमा, छल का बहिरंग सुंदर होता है, विनीत और आकर्षण भी, पर दुखदाई और हृदय को बेधने के लिए इस बंधन को तोड़ डाल। कोमा सकरुण, तोड़ डालूं पिताजी, मैंने जिसे अपने आंसुओं से सींचा वही दुलार भली वल्लरी मेरे आंख बंद कर चलने में मेरे ही पैरों से उलझ गई है। दे एक झटका, उसकी हरी हरी पत्तियां कुचल जाएं और वह छिन्न होकर धूल में लौटने लगे। ना, ऐसी कठोर आज्ञा ना दो। मिहिरदेव निश्वास लेकर आकाश को देखते हुए, यहाँ तेरी भलाई होती तो मैं चलने के लिए न कहता। हम लोग अखरोट की छाया में बैठेंगे, झरनों के किनारे दाख के कुंजों में विश्राम करेंगे। जब नीले आकाश में मेघों के टुकड़े मानसरोवर जाने वाले हंसों का अभिनय करेंगे, तब तू अपनी तकली पर ऊन काटती हुई कहानी कहेगी और मैं सुनूंगा। कोमा, तो चलूं? एक बार चारों ओर देखकर, एक घड़ी के लिए मुझे। मिहिरदेव ऊब कर आकाश की ओर देखता हुआ, तू नहीं मानती? वह देख, नीले लोहित रंग का धूमकेतु अविचल भाव से इस दुर्ग की ओर कैसा भयानक संकेत दे रहा है। कोमा उधर देखते हुए, तब भी एक क्षण मुझे। मिहिरदेव, पागल लड़की। अच्छा, मैं फिर आऊंगा, तू सोच ले, विचार कर ले, अभी तो जाता हूँ। कोमा, जाना ही होगा, तब यह मन की उलझन क्यों? अमंगल का अभिशाप अपने क्रूर हंसी से इस दुर्ग को कपा देगा और सुख के स्वप्न विलीन हो जाएंगे। मेरे यहाँ रहने से उन्हें अपने भाव को छुपा लेने के लिए बनावटी व्यवहार करना होगा। पग पग अपमानित होकर मेरा हृदय उसे सह नहीं सकेगा। तो चलूं? यह ठीक है पिताजी, ठहरिए, मैं आती हूँ। शकराज प्रवेश करके, कोमा, जाती हूँ राजा। शकराज, कहाँ? आचार्य के पास? मालूम होता है कि वे बहुत ही दुखी होकर चले गए हैं। कोमा, धूमकेतु को दिखाकर उन्होंने मुझसे कहा है कि तुम्हारे दुर्ग में रहने से अमंगल होगा। शकराज भयभीत होकर उसे देखता हुआ, ओह भयावनी पूंछ वाला धूमकेतु, आकाश का उच्छृंखल पर्यटक, नक्षत्र लोक का अभिशाप। कोमा, आचार्य को बुलाओ, वे जो आदेश देंगे वही मैं करूँगा। इस अमंगल की शांति होनी चाहिए। कोमा, वे बहुत चिढ़ गए हैं, अब उनको प्रसन्न करना सहज नहीं है। वह मुझे अपने साथ लिवा जाने के लिए मेरी प्रतीक्षा करते होंगे। शकराज, कोमा, तुम कहाँ जाओगी? कोमा, पिताजी के साथ। शकराज, और मेरा प्यार, मेरा स्नेह सब भुला दोगी? इस अमंगल की शांति करने के लिए आचार्य को न समझाओगी? कोमा खिन्न होकर, प्रेम का नाम न लो, वह एक पीड़ा थी जो छूट गई, उसकी कसक भी धीरे धीरे दूर हो जाएगी। राजा, मैं तुम्हें प्यार नहीं करती, मैं तो दर्प से दीप्त तुम्हारी महत्वमयी पुरुष मूर्ति की पुजारिन थी, जिसमें पृथ्वी पर अपने पैरों से खड़े रहने की दृढ़ता थी। इस स्वार्थ मलिन कलुष से भरी मूर्ति से मेरा परिचय नहीं। अपने तेज की अग्नि में जो सब कुछ भस्म कर सकता है, उस लता और आकाश के नक्षत्र कुछ बना बिगाड़ नहीं सकते। तुम आशंका मात्र से दुर्बल, कंपित और भयभीत हो। शकराज धूमकेतु को बार बार देखता हुआ, भयानक कोमा, मुझे बचाओ। कोमा, जाती हूँ महाराज, पिताजी मेरी प्रतीक्षा करते होंगे। और चली जाती है। शकराज अपने सिंहासन पर हताश होकर बैठ जाता है। प्रहरी प्रवेश करके, महाराज, ध्रुवस्वामिनी ने पूछा है कि एकांत हो तो आऊं। शकराज, हाँ, कह दो कि यहाँ एकांत है, और देखो यहाँ दूसरा कोई न आवे। प्रहरी जाती है। शकराज चंचल होकर टहलने लगता है। धूमकेतु की ओर दृष्टि जाती है तो भयभीत होकर बैठ जाता है। शकराज, तो इसका कोई उपाय नहीं? न जाने क्यों मेरा दिल घबरा रहा है।
कोमा को समझा बुझा कर ले आना चाहिए। सोचकर, किंतु इधर ध्रुवस्वामिनी जो आ रही है तो भी देखूं यदि कोमा प्रसन्न हो जाए जाता है। स्त्री वेश में चंद्रगुप्त आगे और पीछे ध्रुवस्वामिनी स्वर्ण खचित उत्तरीय में सब अंग छिपाए हुए आती हैं। केवल खुले हुए मुंह पर प्रसन्न चेष्टा दिखाई देती है। चंद्रगुप्त, तुम आज कितनी प्रसन्न हो। ध्रुवस्वामिनी, और तुम क्यों नहीं? चंद्रगुप्त, मेरे जीवन निशीथ का ध्रुव नक्षत्र इस घोर अंधकार में अपनी स्थिर उज्ज्वलता में से चमक रहा है। आज महोत्सव है ना? ध्रुवस्वामिनी, लौट जाओ, तुम तुच्छ नारी, इस तुच्छ नारी जीवन के लिए इतने महान उत्सर्ग की आवश्यकता नहीं। चंद्रगुप्त, देवी यह तुम्हारा क्षणिक मोह है, मेरी परीक्षा न लो। मेरे शरीर ने चाहे जो रूप धारण किया हो किंतु हृदय निश्चल है। ध्रुवस्वामिनी, अपनी कामना की वस्तु न पाकर यह आत्महत्या जैसा प्रसंग तो नहीं है? चंद्रगुप्त, तीखे वचनों से मर्माहत करके भी आज कोई मुझे इस मृत्यु पथ से विमुख नहीं कर सकता। मैं केवल अपना कर्तव्य करूं, इसी से मुझे सुख है। ध्रुवस्वामिनी संकेत करती है कि शकराज का प्रवेश, दोनों चुप हो जाते हैं। वह दोनों की ओर चकित होकर देखता है। शकराज, मैं किसको रानी समझूं? रूप का ऐसा तीव्र आलोक नहीं मैंने कभी नहीं देखा है। इसमें कौन ध्रुवस्वामिनी है? ध्रुवस्वामिनी आगे बढ़कर, यह मैं आ गई हूँ। चंद्रगुप्त हंसकर, शकराज को तुम धोखा नहीं दे सकती हो। ध्रुवस्वामिनी कौन है यह एक अंधा भी बता सकता है। ध्रुवस्वामिनी आश्चर्य से, चंद्रे तुमको क्या हो गया है? यहाँ आने पर तुम्हारी इच्छा रानी बनने की हो गई है या मुझे शकराज से बचा लेने के लिए यह तुम्हारी स्वामी भक्ति है? शकराज चकित होकर दोनों की ओर देखता है। चंद्रगुप्त, कौन जाने तुम ही ऐसा कर रही हो। ध्रुवस्वामिनी, चंद्रे तुम मुझे दोनों ओर से नष्ट न करो। यहाँ से लौट जाने पर भी क्या मैं गुप्त काल के अंतःपुर में रहने पाऊंगी? चंद्रगुप्त, चंद्रे कहकर मुझे पुकारने से तुम्हारा क्या तात्पर्य है? यह अच्छा झगड़ा तुमने फैलाया है, इसीलिए मैंने एकांत में मिलने की प्रार्थना की थी। ध्रुवस्वामिनी, तो क्या मैं यहाँ भी छली जाऊंगी? शकराज, ठहरो, दोनों को ध्यान से देखता हुआ, क्या चिंता यदि मैं दोनों को ही रानी समझ लूं। ध्रुवस्वामिनी, ऐ चंद्रगुप्त, शकराज क्यों, इसमें क्या बुरी बात है? चंद्रगुप्त, जी नहीं, यह नहीं हो सकता। ध्रुवस्वामिनी कौन है पहले इसका निर्णय होना चाहिए। ध्रुवस्वामिनी क्रोध से, चंद्रे मेरे भाग्य के आकाश में धूमकेतु सी अपनी गति बंद करो। शकराज धूमकेतु की ओर देखकर भयभीत सा और भयानक व्यग्र भाव से टहलने लगता है। चंद्रगुप्त शकराज की पीठ पर हाथ रखकर, सुनिए ध्रुवस्वामिनी। चंद्रे चंद्रगुप्त, इस धमकी से तो कोई लाभ नहीं। ध्रुवस्वामिनी, तो फिर मेरा और तुम्हारा जीवन मरण साथ ही होगा। चंद्रगुप्त, तो डरता कौन है? दोनों ही शीघ्र कटार निकाल लेते हैं। चंद शकराज घबरा कर, है क्या, यह क्या, तुम लोग क्या कर रही हो? ठहरो, आचा आश्चर्य ने ठीक कहा है, कि आज शुभ मुहूर्त नहीं है, मैं कल विश्वसनीय व्यक्ति को बुलाकर इसका निश्चय कर लूंगा, आज तुम लोग विश्राम करो। ध्रुवस्वामिनी, नहीं, इसका निश्चय तो आज ही होना है। शकराज बीच में खड़ा होता है, मैं कहता हूँ ना। चंद्रगुप्त, वाह अरे कहने वाले। ध्रुवस्वामिनी मानो चंद्रगुप्त के आक्रमण से भयभीत होकर पीछे हटती है और तूर्य नाद करती है। शकराज आश्चर्य से उसे सुनता हुआ सहसा घूमकर चंद्रगुप्त का हाथ पकड़ लेता है और ध्रुवस्वामिनी झटके से चंद्रगुप्त का उत्तरीय खींच लेती है और चंद्रगुप्त हाथ छुड़ाकर शकराज को घेर लेता है। शकराज चकित सा, ए यह कौन प्रवचक? चंद्रगुप्त, मैं हूँ चंद्रगुप्त, तुम्हारा काल, मैं अकेला आया हूँ तुम्हारी वीरता की परीक्षा लेने, सावधान। शकराज भी कटार निकाल कर युद्ध के लिए अग्रसर होता है। युद्ध और शकराज की मृत्यु। बाहर दुर्ग में कोलाहल, ध्रुवस्वामिनी की जय का हल्ला मचाते हुए रक्तारक्त कलेवर सामंत कुमारों का प्रवेश। ध्रुवस्वामिनी और चंद्रगुप्त को घेर कर समवेत स्वर से ध्रुवस्वामिनी की जय हो, ध्रुवस्वामिनी की जय हो, यही जयकारा लगाते हुए द्वितीय अंक हमारा समाप्त होता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आगे की जो भी आपके सिलेबस में चैप्टर्स हैं आपको वीडियोस प्राप्त होती रहें। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।